दो पल की जिंदगी, एक पल तो जिम्मेदारी निभाते निभाते निकल जाती है, क्यों ना दूसरे पल को कुछ यादगार बनाया जाए। समय सब कुछ बदल देता है। जो हमारा पास है शायद कल नहीं होगा, लेकिन यादें तो मेरे पास रहेंगे। इसको भला कौन छीन सकता है। तो क्या बोलते हो, लाइफ को जीना शुरू करें? नमस्ते, नमस्कार, जय जगन्नाथ। मैं श्रीकांत आप लोग को स्वागत करता हूं मेरा YouTube channel life to explore में। आप लोगों ने ऊटी, मुन्नार, कोडाईकनाल ये सारे हिल स्टेशन के बारे में तो बहुत सुना रहेगा, लेकिन आज मैं ये video में एक अनोखा बहुत ही ब्यूटीफुल छोटा सा हिल स्टेशन के बारे में बताऊंगा, वो भी Kerala में है। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Marayoor. आप अगर मेरा रेगुलर व्यूअर हो तो आपको तो पता ही रहेगा, हमने एक Marayoor एक ट्रिप किया था दो तीन दिन के लिए। बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो ये video में मैं पूरा Itinerary शेयर करूंगा, जैसे कि कौन सा कौन सा जगह आप घूम सकते हो, कहाँ रुक सकते हो, बजट कैसा रहेगा, तो ये सारे डिटेल मैं बताऊंगा। आप अगर Marayoor जाना चाहते हो Bangalore से तो अप्रॉक्सीमेट 430 किलोमीटर, Mysore से थोड़ा नज़दीक है 260 280। अगर आप नॉर्थ साइड से आ, आने की कोशिश करोगे तो आपको नियरेस्ट रहेगा कोयम्बटूर, तो कोयम्बटूर से ये 120 किलोमीटर। तो वैसे आप प्लान कर सकते हो। हमने गए थे, मतलब Bangalore से ट्रैवल किया था, रोड ट्रिप कार में ही हमारा कैंपर वैन लेके गए थे। तो जनरली आप कैसा कर सकते हो, आप अगर सैटरडे संडे के साथ मंडे या ट्यूसडे और या मंडे एक दिन ले सकते हो, राइट, तो ऑलमोस्ट घूम सकते हो, क्योंकि बहुत छोटा सा टाउन है। आप सुबह सुबह निकल जाओ फाइव ओ क्लॉक फ्रॉम Bangalore, तो लगभग eight hours, eight and half hours लगेगा। तो आप अगर फाइव ओ क्लॉक को निकलते हो तो लंच आवर्स में वन थर्टी या टू ओ क्लॉक तक पहुंच जाओगे Marayoor. नहीं, आपको अगर इतना इतना डिस्टेंस कवर नहीं करना है तो आप ऐसा भी कर सकते हो, फ्राइडे इवनिंग स्टार्ट कर सकते हो, पोलाची तक ड्राइव कर सकते हो, पो, पोलाची नहीं तो ईरोड, उधर भी आप स्टॉप कर सकते हो। फिर सुबह सुबह निकल के आप Marayoor पहुंच सकते हो। जनरली हमने ब्रेक जर्नी लिया था, क्योंकि हम जब निकले फ्राइडे इवनिंग को निकले थे फाइव ओ क्लॉक ऐसा कुछ, not five o'clock, I think three thirty ऐसा निकल गए थे, और हम पोलाची में रुक गए थे, उसके बाद सुबह कंटिन्यू किए थे।
तो आप अगर मानो सैटरडे निकल रहे हो तो पहुँचते पहुँचते तो दो बज ही जाएगा, तो उस दिन ज़्यादा कुछ प्लान मत करो। उधर एक ब्यूटीफुल वाटरफॉल है, आ, उसका नाम है कारीमुट्टी वाटरफॉल, और एक वाटरफॉल है लक्कम वाटरफॉल। ये दोनों वाटरफॉल आप कवर कर सकते हो। कारीमुट्टी वाटरफॉल तो आपको जाने के टाइम पे ही दिख जाएगा, जैसे ही आप Marayoor Town क्रॉस करोगे एक चेक पोस्ट आएगा, फॉरेस्ट चेक पोस्ट, उधर से बस नज़दीक ही है और वाटर फ्लो मस्त रहता है। आप अगर मानो कि सितंबर में ट्राई करो, राइट, सितंबर अक्टूबर में तो वाटरफॉल रहेगा। मैं तो बोलता हूँ नवंबर दिसंबर तक कोई टेंशन नहीं, हमने तो शायद दिसंबर में ही गए थे तो काफ़ी वाटर था, बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है, वो आप कवर करो। Tea estate से भरपूर पूरा जगह है, नेचुरल sandalwood forest, तो आप जिधर भी Marayoor से निकल के इधर उधर जाओगे आपको सैंडलवुड का फॉरेस्ट दिख ही जाएगा। तो आप वो छोटा जो कारीमुट्टी वाटरफॉल है, लक्कम वाटरफॉल है, लक्कम वाटरफॉल वैसे क्लोज होता है फाइव ओ क्लॉक तक, तो आपको अगर जाना है तो थोड़ा जल्दी वो जाके आ जाओ। लक्कम वाटरफॉल वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल वाटरफॉल है, उधर से आके आप कारीमुट्टी वाटरफॉल एक्सप्लोर कर सकते हो। तो एक दिन में तो वो हो गया। सेकेंड दिन मतलब मानो सैटरडे आप पहुंचे, सैटरडे का ये ख़त्म हो गया। संडे आप एक Trek पे जा सकते हो। मेरा आज तक का जितना भी मैंने Trek किया, क्योंकि मैं छोटा मोटा Trek में ही जाता हूँ, क्योंकि हमको आयुष्मान को लेके जाना, बच्चे को सात आठ साल का एक बच्चा है और वाइफ को लेके Trek करना तो थोड़ा मुश्किल है, ज़्यादा दूर तो नहीं जा सकते। लेकिन ये वाला Trek ना बहुत ही खूबसूरत था, क्योंकि ये जाता है आ, मतलब chinnar wildlife sanctuary के अंदर एक ट्रैक है, तो वो एक वाटरफॉल तक लेके जाता है। एक्चुअली आपको वो जो ट्रैक है वो बुक करना पड़ेगा, बुक मतलब ऑन the spot book होता है। आप मैं सारे डिटेल दे दूंगा कहाँ आपको बुक करना है। वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का एक जगह है, तो उधर जाके आप बुक करो, आपको एक गार्ड असाइन हो जाएगा, वो गार्ड को लेके आप वो Trek पे जा सकते हो। थ्री किलोमीटर का ट्रैक रहता है, ब्यूटीफुल हिल के अंदर होके, ऐसा माउंटेन फॉरेस्ट के अंदर होके जाओगे, बहुत सारा वाटर क्रॉसिंग्स आएंगे, जो कि एक अनोखा एक्सपीरियंस देगा आप लोगों को। और एट the end जो तुवनम वाटरफॉल मिलेगा ना, वो तो ब्रेथ टेकिंग है, मतलब जो व्यू है वो तो बस अमेजिंग। आप लोग मतलब उधर से आने का मन ही नहीं करेगा आप लोग, एक घंटा तो आप उधर ही रुकना चाहोगे। हमने भी ऐसे ही किया था, थोड़ा टाइम हमने टाइम स्पेंड करने के बाद वापस आ गए। तो वो लगभग आपको वन आवर जाना और वन आवर आना पकड़ लो, और उधर वन आवर, तो थ्री आवर्स का टाइम लेके चलो। तो संडे मानो कि वो आप Trek करके आ गए, तो आप इवनिंग को जा सकते हो इधर Eravikulam National Park.
Eravikulam national park जाना जाता है नीलगिरी थार के लिए, जो कि एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है और हर जगह आपको ये नहीं दिखेगा। वाइल्ड लाइफ एक मतलब एक डिफरेंट काइंड गोट जैसा रहता है ब्राउन कलर का, उधर बहुत सारा आपको दिख जाएगा। लक ऑब्वियसली लक चाहिए। हम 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 जब गए थे तभी तो मतलब इतना सारे नीलगिरी थार देखे हम लोगों ने, मतलब ऐसा कि मतलब टच भी कर सकते हैं, इतना क्लोज आ गए थे वो लोग, क्योंकि क्लाइमेट ही ऐसा था। और स्पेशली Eravikulam National Park तक जाने तक जो रोड है वो लोग जनरली आपका गाड़ी अलाउ नहीं करते, आप जाके उधर पार्क करोगे, फिर उनका जो सफारी का गाड़ी है वो लेके जाएगा आपको एराविकुलम पिक तक, और उधर से आपको थोड़ा ट्रैक करना है, मतलब एक किलोमीटर ऐसा ट्रैक करना है, ऐसा घूमना है उधर जब देखने के लिए। बहुत ही खूबसूरत व्यू, पूरा ब्रेथ टेकिंग, वो भी पानारोमिक व्यू दिखेगा। Tea estate के साथ जो ड्राइव है वो रियली ऑसम। तो ये सारे चीज़ आप कवर कर सकते हो। आ, मैं जितना सारा लोकेशन का बात किया, सारे लोकेशन का Google Map लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आप अगर प्लान कर रहे हो Marayoor विजिट करने के लिए तो आप वो सारे Google Map लिंक फॉलो करके वो विजिट कर सकते हो। स्टे का ऑप्शन देखो, मेरा स्टे का ऑप्शन कैसा रहता है, मैं generally booking dot com, OYO ये सब ट्राई करता रहता हूँ और जनरली बजट स्टे मिल जाता है। मैं जब Marayoor गया था तो नाइन हंड्रेड रुपीज़ में मुझे अच्छा खासा एक रूम मिल गया था। मैं तो नहीं बोलूँगा एक मस्त सा प्रॉपर्टी है, क्योंकि हम क्या करते हैं उधर रुकते नहीं हैं, दिन भर इधर उधर घूमेंगे, रात को आके सिर्फ सोना है। तो डिसेंट प्रॉपर्टी है, ऐसा नहीं बोलूँगा कि बहुत बेस्ट है, just average property nine hundred rupees में रूम तो काफ़ी बेहतरीन रूम था, कोई प्रॉब्लम नहीं, और गर्मी तो नहीं लगता था, तो एसी की भी ज़रूरत नहीं था, तो मस्त था वो। तो बुकिंग डॉट कॉम में बहुत सारा प्रॉपर्टी हर बजट का आपको जैसा टाइप चाहिए वैसा मिल जाता है उधर। आप वो देख के आप चूज़ कर लो बुकिंग डॉट कॉम से या ओयो, बहुत सारा वेबसाइट आता रहता है। जनरली मैं ये दोनों ही प्रेफर करता हूँ। और डिस्टेंस जो है आप पता नहीं कहाँ से जाओगे, Mysore से जाओगे, Bangalore से, या डिफरेंट अदर प्लेसेस में भी नॉर्थ से विजिट करो और दूसरा जगह से, डिपेंडिंग अपन योर ये वो बजट तो आपका देखना पड़ेगा। लेकिन Bangalore से मैं बोलूँगा तो ऑब्वियसली 900 किलोमीटर का सफ़र है जाना आना, तो अभी का जो पेट्रोल का प्राइस चल रहा है 105 कुछ तो चल रहा है, उसके हिसाब से आप गाड़ी कितना एवरेज देता है वो कर सकते हो। और खाना तो मतलब lunch dinner hundred rupees per person मान के चलो, ब्रेकफास्ट फिफ्टी टू सेवेंटी रुपीज़ मान के चलो, तो वैसा हिसाब से आप खुद ही आपका बजट लगा लो। बजट तो ऊपर नीचे होता सकता है, आप, आपका जैसा रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से बजट ऊपर नीचे होता रहेगा। तो मुझे लगा कि यार लोग सिर्फ पॉपुलर डेस्टिनेशंस के बारे में बात करते रहते हैं, तो मुझे लगा क्यों ना मैं एक जो जगह गया और सबसे मुझे अच्छा लगा वो जगह के बारे में आपसे शेयर करूं ताकि आप लोग भी प्लान कर सके, क्योंकि मैं तो मुन्नार भी गया, ऊटी तो कम से कम सात आठ बार गया, आलेपी, कोडाईकनाल सारे जा चुका हूँ। ये सारे में से मुझे ये बहुत अच्छा लगा क्योंकि छोटा सा केरला का Idukki डिस्ट्रिक्ट का एक छोटा सा टाउन है, मतलब सीनरी से भरपूर, किधर भी जाओगे आपको Tea estate, waterfall तो हर हंड्रेड किलोमीटर, सॉरी हर, हर हंड्रेड मीटर्स में दिख जाएगा। इतना ब्यूटीफुल जगह है, इसलिए मैं शेयर किया। नहीं तो आप ऊटी, मुन्नार ये सब अगर नहीं गए हो तो एक बार तो जाना ही चाहिए, लेकिन ये इतना कमर्शियलाइज्ड हो गया कि हर जगह आप जिधर भी जाओगे तो आपको भीड़ ही भीड़ नजर आएगी, तो इतना मज़ा नहीं आता है। ये सारे चीज़ अभी देखो जो ट्रैकिंग का स्पॉट है, हमने जो ट्रैक करके waterfall तो गए, वो कोई जाएगा नहीं क्योंकि बोलेगा अरे थ्री किलोमीटर कौन जाएगा, लेकिन वो जो लास्ट में जो खूबसूरती दिखता है ना, वो मतलब वो आपको ऐसा नॉर्मल कोई भी पॉइंट में जाके ऐसा नहीं दिखेगा, क्योंकि पहले तो बहुत सारा लोग रहेंगे तो मज़ा नहीं आता है भीड़ में, और ऐसा आप ट्रैक करके जाओगे, थोड़ा एफर्ट निकाल के जाओगे तो उधर ज़्यादा लोग दिखेंगे नहीं क्योंकि इतना दूर चल के जाना पड़ता है। और एक पीसफुल काम एनवायरनमेंट में थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकते हो। तो बस यही मैसेज देना चाहता था, क्योंकि संडे है, ये ट्रैवल video तो वैसे नहीं है, नया ट्रैवल video नहीं है, मैं जो गया था उसका एक्सपीरियंस शेयर किया। उम्मीद करता हूँ आप लोग को अच्छा लगा रहेगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। कोई भी पहली बार देख रहे हो ये चैनल तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं हर वीक ट्रैवल कंटेंट लेके आता रहता हूँ। Camping, travel, caravan, car camping, वो सारे में मेरा कंटेंट रहता है। तो बस आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then take care, bye bye, जय जगन्नाथ।